नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल sangeeta's corner में।
आज मैं लेके आई हूँ झारखंड का एक बहुत ही पारंपरिक रेसिपी फ्रेंड, जिसे कई नामों से जानते हैं, जैसे इसे dhakni peetha भी कहा जाता है, dhakkan dabba roti भी कहा जाता है, या फिर कई जगह पे इसे खपर कोड़ो भी कहा जाता है। इसे बनाना काफ़ी आसान होता है और ये स्पेशली एक मिट्टी के बर्तन में बनता है और ये बर्तन ईजीली मार्केट में कहीं भी मिल जाता है। तो ये खाने में काफ़ी हेल्दी होता है फ्रेंड्स, क्योंकि ये सिर्फ और सिर्फ चावल से बना होता है। इसके अलावा किसी भी इंग्रेडिएंट की इसमें ज़रूरत नहीं होती है। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, ज़रा भी पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं आज की बहुत ही डिफरेंट स्टाइल की रेसिपी। तो इसके लिए सबसे पहले एक कप चावल को मैंने सात से आठ घंटे के लिए पानी में भिगो के छोड़ दिया था। उसके बाद अच्छे से इसको साफ़ करके धो के मैंने ले लिया है और ये देखिए ईजीली ये चावल टूट रहा है, यानी कि अच्छे से फूला होना चाहिए। इसको मिक्सर के जार में डाल के पीस लेंगे, इसका फाइन पेस्ट हमें बना लेना है। और इस चावल को पीसने के लिए हमें गुनगुने पानी का यूज करना है, ठंडा पानी बिल्कुल नहीं डालें, नहीं तो आपका जो dhakkan dabba roti है वो बिल्कुल अच्छा नहीं बनेगा, वो चिपक जाएगा, निकलेगा नहीं बर्तन में से। तो इस बात का ध्यान रखना है कि इसमें जो भी पानी आप इस घोल को बनाने के लिए लगाएंगे वो गुनगुना पानी का यूज करेंगे। और इसका बैटर का जो कंसिस्टेंसी है वो मैं बता रही हूँ, वो डोसे से थोड़ा सा पतला रहेगा, बहुत ज़्यादा पतला या फिर बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं रखना है। मैं बार-बार दिखा रही हूँ कि इसका कंसिस्टेंसी कैसा है, बिल्कुल ऐसा ही रहेगा, तभी आपका जो है dhakkan dabba roti परफेक्ट बनेगा। तो चलते हैं बनाने की तरफ। बैटर हमारा रेडी है। ये है स्पेशल बर्तन जो कि इसके लिए आता है मार्केट में। आपको कहीं भी वो आ, कुम्हार का जो दुकान होता है, मटके वाले का जो दुकान होता है, उसमें आपको इस तरह का बर्तन मिल जाएगा। तो बर्तन को हमें लो फ्लेम पे रखना है, दो तीन मिनट गर्म कर लेना है और उसके बीचों बीच बैटर का एक चम्मच हमें इसमें डाल देना है। और कुछ भी नहीं करना फ्रेंड्स, ना इसमें तेल घी किसी भी चीज़ का यूज नहीं करना है। और इस स्पेशल बर्तन में स्पेशल ढक्कन भी आता है इसके साथ ही, इसीलिए इसको ढक्कन डब्बा कहा जाता है। इस ढक्कन से ढक के हम लोग चार से पाँच मिनट के लिए पकाएंगे। मैंने एक दो मिनट के बाद ढक्कन हटा के मैं दिखा रही हूँ, ये बीच में कच्चा है, साइड से पकता हुआ जा रहा है। और जब ये पूरा पक जाएगा तो इसका जो कलर है वो बिल्कुल ट्रांसपेरेंट हो जाएगा। जब हम बैटर डालते हैं तो वो बिल्कुल वाइट कलर का होता है, लेकिन पकने के बाद उसका कलर चेंज हो जाता है। यदि आपको बीच से कच्चा लग रहा है, वाइट लग रहा है, तो उसको एक दो मिनट और पका लें। और फ्लेम का खासा ध्यान रखना है कि इसमें बिल्कुल लो फ्लेम पे ये बनेगा, फ्लेम को हाई नहीं करना। उसके बाद स्टील का कोई स्पैचुला लेना है और इसे खरोच के इस तरह से निकाल लेना, काफ़ी इजीली निकल जाता है। ये जो है कि फर्स्ट टाइम बन रहा है इसलिए थोड़ा सा चिपका था। और यहाँ देखिए ये बिल्कुल जालीदार बनेगा फ्रेंड्स, जितना ज़्यादा इसमें जाली बनेगा उतना ही सॉफ्ट आपका ये dhakkan dabba roti बनेगा। तो इसे अलग-अलग जगह पे अलग-अलग नाम से जानते होंगे, लेकिन बनाया जाता है सभी जगह सेम तरीके से। सिर्फ ये चावल से बनता है हर जगह, इसमें और कोई चीज़ का ज़रूरत बिल्कुल नहीं होता है। तो मैं दूसरा भी एक बना के दिखा रही हूँ। फ्लेम को लो पे रखेंगे, बीच में बैटर डालेंगे। आपको बड़ा बनाना है तो दो चम्मच डालें, छोटा बनाना तो एक चम्मच डालें। ढक्कन को ढक देंगे और इसके लिए इसी बर्तन का ज़रूरत है फ्रेंड्स, ये दोनों होगा तभी ये चीज़ बन पाएगा। और देखिए ये बीच में बिल्कुल फूल जाता है और साइड से ऐसे बहुत सारा जालियाँ इसमें पड़ जाती है। तो ये बिल्कुल तैयार है, इसको भी हम लोग सेम उसी तरीके से निकाल लेते हैं। और इस रोटी को जो है दो तरीके से खाया जाता है। एक तो इसे आप किसी भी ग्रेवी वाली सब्जी के साथ खा सकते हैं, हमारे यहाँ स्पेशली इसे नॉनवेज के साथ पसंद किया जाता है। और दूसरा तरीका होता है इसे दूध के साथ भी खाते हैं और कई जगह इसको निकालते के साथ ही गर्म दूध में दूध में चीनी डाल के आप पहले से रख लें और इसको इसमें से निकालते के साथ ही दूध में डालें तो वो भी काफ़ी टेस्टी लगता है खाने में और काफ़ी सॉफ्ट रहता है। इसे आप किसी कैसरोल में रखते जाएं ताकि ये ठंडा ना हो। ठंडा होने के बाद ये थोड़ा सा चुई हो जाता है, लेकिन गर्मा गर्म इसे परोसे तो काफ़ी सॉफ्ट होता है और काफ़ी हेल्दी होता है, खाने में बहुत ही यूनिक टेस्ट आता है। तो उम्मीद करती हूँ फ्रेंड आज का ये बहुत ही यूनिक सा और झारखंड का traditional recipe जो है आपको पसंद आया हो। यदि पसंद आया हो तो प्लीज़ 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 कमेंट में ज़रूर बताएं, अपना व्यू ज़रूर दें हमें, और अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो आज के लिए इतना ही फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं एक नई और आसान रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye, tata, thank you, thank you for watching my all videos, thanks a lot.